हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में AVG antivirus कैसे अनइंस्टॉल करते हैं वो देखेंगे।
और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है AVG removal tool, इस तरह से टाइप कीजिएगा। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको सेकंड ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं AVG का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। बाकी इसका लिंक आपको फेसबुक या नहीं तो टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, या तो आप वहां से इस लिंक को कॉपी कर लीजिएगा, अपने ब्राउजर के यूआरएल में पेस्ट कीजिएगा, एंटर कीजिएगा तो भी डायरेक्टली ये पेज ओपन हो जाएगा। ये पेज ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा डाउनलोड AVG क्लीनर, तो आपको क्या करना है यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करने के बाद इस तरह से ऑटोमेटिक पेज ओपन हो जाएगा, या नहीं तो ऑटोमेटिक डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। यदि आपके केस में इस तरह से पेज ओपन होता है तो आपको क्या करना है, आप जहाँ पे भी इस EXE को सेव करना चाहते हैं वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं EXE download हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी इस तरह से विंडो ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको कुछ सेकंड वेट करना है। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। फिर से इस तरह से विंडो ओपन होगा तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं ये रीस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद यहाँ पे ये सेफ मोड में ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको कौन सा रिमूव करना है यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। यदि आप AVG antivirus free version आप इसको अनइंस्टॉल करना चाहते हैं तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे अनइंस्टॉल दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं यहाँ पे अनइंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे वेट करना है, हंड्रेड परसेंट कंप्लीट होने तक यहाँ पे आपको वेट करना है।
कंप्लीट होने के बाद इस तरह से यहाँ पे विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे रीस्टार्ट कंप्यूटर दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये रीस्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। रीस्टार्ट होने के बाद ये अनइंस्टॉल हो जाएगा। लेकिन अभी इसके अंदर और भी आपको काम करना है, वो मैं आपको बता देता हूँ। यदि आप इस EXE को कहीं और सेव करके रखना चाहते हो तो आप रख सकते हैं, यानी तो आप इसको डिलीट करना चाहते हो तो यहाँ से आप इसको डिलीट कर दीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च बार पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे टाइप कर देना है डिस्क क्लीन अप, इस तरह से टाइप कर लीजिएगा। इसके बाद आपको इंटर कर देना है। इंटर करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको दिख जाएगा क्लीन अप सिस्टम फाइल, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से स्कैन होना शुरू हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आप जो भी डिलीट करना चाहते हैं यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। आपको क्या क्या डिलीट करना है यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे डिलीट फाइल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ये डिलीट होना शुरू हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करने के बाद ये क्लीन हो जाएगा। क्लीन होने के बाद आपको क्या करना है, इस सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना है। आप जरूर इसको रीस्टार्ट कर लीजिएगा।
अब आप चेक कर सकते हैं यह प्रॉपर तरीका से सारा क्लीन हो चुका है, अनइंस्टॉल हो चुका है। और प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.